तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत ही सीन से भरे पड़े PUBG mobile game play video में। अब इसमें देखो चौड़ में मुँह उठा के मैं ज़ोर जाता हूँ। भैया एक बंदा एक बंदा एक बोट तक नहीं होता यहाँ पे, पूरा का पूरा झोड़ खाली पड़ा हुआ है। अब देखो सीन क्या होता है, यहाँ पे मैं आता हूँ, जो भी सस्ती लूट पड़ी होती है उसको मैं उठाता हूँ और चल देता हूँ रोजोक की तरफ। यहाँ पे भैया मैंने ठीक से एक पूरा कंटेनर तक नहीं लूटा, जो भी लूट मिली उठाता हूँ और सीधा रोजोक की तरफ चल देता हूँ। और इस मैच में यार एक सस्ती चिड़िया के चलते एक बेचारे बंदे की पेटी बन जाएगी। देखो क्या सीन होंगे यार, पहुँच गया मैं रोजोक। अब झोर्ज जैसे महँगे जगह पे मेरे को एक बॉट तक नहीं मिला, एक बॉट तक नहीं मिला वहाँ पे। और लेकिन जैसे ही मैं यहाँ रोजोक पहुँचता हूँ भैया यहाँ पे बंदूक की कमी नहीं है, सब यहीं पे बैठे पड़े हैं, तो मैं भी आ जाता हूँ यहाँ पे।
पहले पीछे कराना।
अब इसी के साथ मुझे लगा था यार एक ही squad पहुँची होगी यहाँ पे, सबके सबको पेल दिया। लेकिन उतने में ही जब मैं मजे से लेट के लूटने की कोशिश कर रहा था यार, गोलियाँ पड़ती अचानक से। अब एक साइड से तो मैं साइड हो जाता हूँ, लेकिन उतने में ही ये होता है। और इधर रोजोक में न जाने कितने घरों पे कहाँ कहाँ बंदे बैठे पड़े हैं, जहाँ पे भी जा रहा हूँ वहाँ पे गोली पड़ रही है। यार मैं तो इस हद तक गिर गया था कि मैं लेट गया था जमीन में, उसके बाद भी नॉक कर दिया मुझे। अब देखो चिड़िया की वजह से किसकी पेटी बनी, बहुत ही जल्द बात करेंगे। लेकिन यार यहाँ पे हेल्थ की ऐसी तैसी हो चुकी है, बंदे रस करने को बिल्कुल तैयार हैं, तो यार इनकी भी पेटी बनानी पड़ेगी। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं गेमिंग घर ऐप की, जिसमें आप PUBG, कॉल ऑफ ड्यूटी और लूडो के कई सारे टूर्नामेंट्स खेल सकते हैं। और ये एक पहला ऐसा ऐप है जिसमें आप टीडीएम्स के टूर्नामेंट खेल सकते हो और अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें डेली फ्री टूर्नामेंट्स होते हैं, तो आपको एंटर करने के लिए कुछ नहीं देना और आपको जीतने पे प्राइज मनी मिलता है। और इस ऐप में पर किल जो आपको पैसे मिलते हैं वो भी काफी ज्यादा हाई है, तो आप अपनी एंट्री फीस एक किल में ही ऑलमोस्ट कवर कर लोगे। साथ ही साथ इसमें आपको मिलता है रेफर एंड अर्न का फीचर, तो आप अपने दोस्तों को इनवाइट करके भी इसमें पैसे अर्न कर सकते हो। और इसमें हर संडे रॉयल पास का गिव अवे होता है, तो यार आपको हर संडे रॉयल पास जीतने का भी मौका मिलेगा। और जो भी आप कॉइन इस पे अर्न करते हो वो मनी में कन्वर्ट होके आप विड्रॉ कर सकते हो। और पैसे विड्रॉ करना भी बहुत आसान है, आप पेटीएम या गूगल पे से पैसे विड्रॉ कर सकते हो। तो इस ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी और आईओएस यूजर गेमिंग घर के इंस्टा अकाउंट के थ्रू रजिस्टर कर सकते हैं। अब देखो हील मैं कर लेता हूं, लेकिन फिर से फिर से डैमेज होगा तुम्हारे भाई को। और इधर पे मुंह के सामने नेट फटता है और हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है। अब यहाँ पे जो होना चाहिए था वो बिल्कुल भी नहीं होता, मेरी पेटी नहीं बनती इधर पे और तीन बंदों को मैं पकड़ लेता हूं बिल्कुल ही। सीन क्या होता है यार, नेड मुंह पे फटता है, हेल्थ की ऐसी तैसी होती है। मैं बोलता हूँ यार इनके मुंह के सामने गया तो पेटी बना देंगे, आधी गोली में मेरा काम हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, कवर पे रहता हूँ, धैड़ पैड़ तीनों को नॉक करता हूँ और एक हाथ की पेटी भी बना देता हूँ और इसी के साथ रोझोक खाली हो जाता है जहां तक मेरे को पता है। और यहाँ पे देखो एक सस्ती चिड़िया की वजह से कैसे एक बेचारे बंदे की बेफालतू में पेटी बनती है। अब मैं सही बता रहा हूँ, जब भी मैं रस रोस करता हूँ यार मैं मैप पे बिल्कुल ही नहीं देखता। मैप पे मैं सिर्फ तब देखता हूँ जब यार गोली चल रही होती है दूर से। तो यहाँ पे मैं जा रहा होता हूँ यार, दीवार के पीछे एक चिड़िया उड़ती हुई दिखती है। मैंने बोला या तो pubg में बहुत नशे हो रखे कि यार चिड़िया कहीं पे भी उड़ रही है, या तो फिर इस दीवार के पीछे एक बंदा बैठा पड़ा है। अब मैं सही बता रहा हूं, अगर वो चिड़िया नहीं दिखती ना, मैं सीधा छलांग मारते हुए इस घर पे घुसता और ये पीछे से पकड़ लेता। लेकिन भैया जी ने अपने कंधे पे चिड़िया रखी थी और उस चिड़िया की वजह से भाई की पेटी बन जाती है। मैं सही बता रहा हूँ यार, बंदा इतना नहीं हिला था कि हेडफोन पे फुटी स्टेप आ जाए और मैं पूरे जोश पे था, अंधा रस करने के मूड में था। लेकिन भैया जी की चिड़िया दिखती है और पेटी बन जाती है। और यही एक वजह यार मैं चिड़िया लेके नहीं घूमता। और चिड़िया आए हुए गेम में यार जमाना हो चुका है और मैं अभी तक नहीं समझा कि क्यों pubg ने ऐसी हरकत क्यों की गेम के साथ। कल को हाथी डाल देंगे यहाँ पे।
जॉर्ज में ही है तो पूरा प्रॉपर प्रॉपर जॉर्ज है ये तो।
अब जहां तक मेरे को पता है यार, मैं अभी नशे में बिल्कुल भी नहीं हूं। मैं उतरा कहां पे, जॉर्ज पे उतरा। एक बंदा क्या एक बोर्ड तक नहीं था वहां पे। अब थोड़ी देर बाद यहां पे आया, सीन क्या चल रहा है भाई, फ्लेयर मंगा रखी है बंदों ने, मतलब मजाक बना रखा है यार। पहले उतरा कोई भी नहीं, न जाने ये लोग कब और कहां से आते हैं और यहां पे आके फ्लेयर चला देते हैं यार। पहले ही आ जाते, पहले ही चार किलो हो जाती मेरी। हाँ पूरी squad बैठी पड़ी है इधर पे।
और जिस हिसाब से इधर आते हुए गेम लैग कर रहा था ना, चार बंदे पक्का बैठे हुए थे यहाँ पे।
सामने एक गाड़ी है। टावर में
अब देखो ये टावर से वहाँ छलांग लगा के डीराउप उतारने वाले थे या इनके क्या सीन थे मेरे समझ के पार है। मुझे बस इतना पड़ा ये टावर पे बैठे पड़े हैं और देखो टावर पे बैठ के नीचे पेटी बनाना बहुत आसान होता है, तो मैं साइड से जाता हूँ और साइड से इनकी पेटी बनाता हूँ।
पूरा लेफ़्ट में।
और ऊपर बैठ के वो बंदा कुछ तो फेंकने की कोशिश कर रहा था। अब भाई क्या फेंक रहे थे मेरे समझ के पार है। और ये टावर टूवर के ऊपर यार एक नहीं दो दो बंदे बैठे हुए होते हैं, दोनों को पकड़ लिया। अब आखिरी बंदा बाकी है। और इसी के साथ यहाँ वापस जब मैं जोड़ जाता हूँ मेरी 11 किलो जाती है। सही है यार, मतलब पहले ये न जाने कहाँ कोने में उतरे, उसके बाद जोर जाए। जोर्ज में मैंने कद्दू कुछ नहीं लूटा था, सारी लूट इन लोगों ने लूटी और फ्लेयर वगैरह इधर पे चला दी। मैं देखता हूँ यार वहां पे तो जब मैं पहले उतरा कद्दू कोई नहीं था, फिर जब वापस जा रहा हूं तो यार फ्लेयर चली हुई है। बहुत ही बढ़िया। अब देखो डिरोप ऊपर गिरा था और यार लालची इंसान तो मैं हूं ही, तो मैंने सोचा क्यों ना जितने भी नेड है यहाँ पे इस्तेमाल कर दूं। देखो बंदों पे मैं कितना नेड फेंक लूं, उनके मुंह के सामने, मुंह के अंदर डाल दूं, बंदे नहीं ढिलते मेरे से। तो मैंने सोचा यार कहीं तो इस्तेमाल करूं नेड को, ये डिरोप को तो गिराऊं कम से कम। अब यहाँ पे मैं कम से कम छह या फिर सात नेड यूज करता हूं और आखिरकार आखिरकार जाके डिरोप नीचे गिरेगा। और साथ ही साथ हमारी किस्मत बढ़िया चलती है यार, असली वाला डिरोप और फ्लेयर डिरोप दोनों के दोनों यहीं पे मिल जाते हैं अपने को। और ये एक आखिरी नेड बचा होता है, लेकिन यार ये आखिरी नेड ना काम कर देता है। तो मैं बहुत खुशी से भगते हुए जाता हूं अंधा, और डिरोप खोल के यार दिल टूट टाइप जाता है। देखो मेरे को बस ग्रोजा चाहिए थी, क्योंकि ए डब्ल्यू एम और ग्रोजा यार मजा टाइप आ जाता है। खैर यहाँ पे तुम्हारे भाई ने फिर से छह सात नेट बर्बाद कर दिए और जो गन चाहिए थी, जो ग्रोजा चाहिए थी, वो भी नहीं मिली जिंदगी में। और ये वाले भाई मेरे ख्याल से रोजोक की तरफ से इधर की तरफ आ रहे होते हैं। यार मैं समझ नहीं पा रहा हूं, मतलब जहां पे मैं जा रहा हूं वहां से उल्टी जगह पे बंदे बैठे पड़े हैं। जोर्ज उतरा वहां से उल्टी जगह रोजोक बंदे बैठे पड़े हैं, रोजोक गया वहां से उल्टी जगह जोर्ज पे बंदे बैठे पड़े हैं। यही यार मतलब भगना पड़ता है जान लगा के, तब जाके किले मिल लिए हैं इस मैच में। खैर जो भी हो, उस बंदे की पेटी बनाते हैं और वहां से उस तरफ निकलते हैं जहां पे और किले मिलेंगी। और चलते चलते ये सीन हो जाते हैं।
लेफ़्ट चल लेफ़्ट चल लेफ़्ट ले लेफ़्ट ले लेफ़्ट ले लेफ़्ट लेफ़्ट ले चलिए वहाँ।
अब मेरा टीममेट यार पागलों की तरह बस एक ही शब्द बड़बड़ा रहा था, लेफ्ट लेफ्ट। मैंने बोला अरे भैया क्या हो चुका है, तो पता चलता है कि यार फ्लेयर चल रही उस तरफ। तो करना क्या था, पूरी रफ्तार के साथ गाड़ी भगा रहा होता हूँ और फ्लेयर कहाँ चली होती है, बिल्कुल ओपन में झाड़ी झंकट की तरफ। इसका एक ही मतलब है यार, बंदे या तो सांप बन चुके हैं या तो सांप बनने वाले हैं, इसलिए जो भी सीन करने हैं जल्दी करने पड़ेंगे यहाँ पे। अब एक बंदे को तो मैं तभी पकड़ लेता हूं जब वो खड़ा होता है, और ये देखो दूसरे भाई को।
वो भाई
अब इस वाले सांप को यार मैं हजार साल पहले ही नॉक कर देता, लेकिन सीन क्या होता है, मैं कोशिश करता हूं सर पे पेलने की और भाई के हाथ पे लग जाता है। हैंड शॉट भैया बस अपने बस का यही है, हैंड शॉट पे लो बंदों को, जिससे वो ठिलते भी नहीं है यहाँ पे। और यही तीन बंदे यहाँ गिन चुन के बैठे पड़े होते हैं, या तो फिर चौथा बंदा भी कहीं सांप बना पड़ा होगा, लेकिन यार अपने बस का ना है। तीन बंदों को पकड़ लिया बहुत है। डिरोप पे मैं देखो ढूंढने की हिम्मत नहीं रखता गन को, क्योंकि कौन सांप किधर पे लेटा पड़ा है किसी को नहीं पता हो सकता, कोई भी कभी भी डसा जा सकता है। तो यार वहीं पे जो दो ढाई पेटी पड़ी होती है मैं उन्हें धड़ पैड़ लूटता हूं और बगैर लालच करे मैं वहां से निकल लेता हूं। अजीब सा लग रहा है यार, क्योंकि मेरे सीन हमेशा लालच वाले होते हैं। खैर उसके बाद मैं इधर आता हूं और गाड़ियां आते हुए दिखती है।
भाई कैसे नहीं मिला? मैंने भी दे दी हिट तो।
अब देखो यार डैमेज डूमेज हम बॉट की तरह काफी ज्यादा देते हैं, लेकिन कोई भी बंदा नॉक होके नहीं देता। तो मैं क्या करता हूँ, दोबारा से अपनी सस्ती बग्गी बुग्गी में बैठता हूँ और देर निकल पड़ता हूँ उनके पीछे, लेकिन उनका पीछा करते हुए कोई और हमें पकड़ लेता है।
एक लेफ़्ट में भी। वाह ब्रो पूरी टीम है।
अब वो बड़ी गाड़ी वाले बंदे यार न जाने किधर को निकल लिए, लेकिन यहाँ पे हमको छोड़ के चल दिए और मैं फंस चुका हूं।
आ गई।
स्मोक आउट कर स्मोक आउट कर।
अब हमारे भाई यहाँ पे बोल रहे होते हैं कि भैया स्मोक वगैरह फेंक दो। अब देखो यहाँ पे मैं स्मोक फेंकने बैठता ना यार, एक बॉट आता ना वो भी पेल के चल देता मेरे को, इतनी कम हेल्थ हो रखी है। और यार बॉटों का भी सीन आपको पता ही है आजकल क्या है, जहाँ पे भी तोड़ फोड़ करके लड़ाई आऊँगी वहाँ पे बॉट पहुँच जाते हैं सबसे पहले। खैर अभी काफी कम बंदे बाकी हैं तो यार बॉट मेरे ख्याल से सारे ढिल चुके हैं। खैर यहाँ पे मैं रिवाइव वगैरह धैड़ पैठ देता हूँ और ये जो सस्ता स्नाइपर टावर होता है इसके अंदर बैठ जाता हूँ। और सीन क्या चल रहा होता है यार, हमारी लड़ाई देख के बॉट तो नहीं आते लेकिन एक आध बंदे भगते हुए आ रखे होते हैं। तो मैं देखने के लिए बाहर की तरफ निकलता हूँ और एक बंदा नीचे की तरफ भगते हुए दिखता है मेरे को, तो पकड़ना पड़ेगा भाई को। और ये बंदा लगभग पहुँचने ही वाला था पेड़ के कवर में, लेकिन यार M4 और लाल बिंदु काम कर देती है अपना। तो उसको पेलने के बाद उसकी पेटी बनाने के लिए मैं गाड़ी ले चलता हूँ। बहुत टाइम हो गया यार अपनी फुटपाथ की ट्रेनिंग करे हुए, और गाड़ी लेके चलते चलते मुझे एक बंदा लेटा हुआ भी मिलता है। हाँ, उसी बंदे का टीममेट यहाँ लेटा पड़ा है।
एक से ज़्यादा बंदे लगे हैं मुझे। ये ये कहाँ देख रहे हो आप?
और इससे ज्यादा आलसी सांप मेरे ख्याल से मैंने जिंदगी में नहीं देखा आज तक, और मैं मजाक भी नहीं कर रहा। ये सांप इतना ज्यादा आलसी होता है कि यार क्या ही बताऊं। इस बंदे ने सिर्फ और सिर्फ फायर का बटन दबाया और इधर उधर देखा ही नहीं। जहां पे बंदा लेटा पड़ा था वहीं पे लेट के गोलियां दे रहा है। न जाने कितने पत्ते पेल दिए होंगे इसने। खैर इसके बाद मैं आगे निकलता हूं गाड़ी वालों को पेलने। अब गाड़ी वालों को मैं पेलने तो आता हूं, लेकिन यार यहां आके मुझे पता चलता है ये तो किसी और से पहले ही पेल रहे हैं, तो मैं भी घुस जाता हूं अंदर। और यार मेरी लालच देख रहे हो, मेरे ठीक इसके इस घर के ऊपर मेरे ख्याल से दो दो बंदे बैठे पड़े हैं। नेट नूट दबा के हो रहे, न जाने कौन कहां से आके पेल जाए, क्या पता खिड़की से छलांग लगा के पेल जाए। लेकिन मैं क्या कर रहा हूं, दूर एक किल दिखती है मुझे, एक नोक बंदा दिखता है। फिर यार मेरे से रुका नहीं जाता बिल्कुल भी। मैं बोलता हूँ यार कद्दू लेने गए ये ऊपर बैठे हुए बंदे, मैं किल चोरी करता हूं पहले। अब देखो किल चोरी तो कर दी है, लेकिन मेरे ख्याल से जिसकी किल चुराई ना मैंने, वो बदला जरूर लेगा अपना।
गाड़ी है।
और कुछ बंदों को बस भगने का मौका चाहिए ज़िंदगी में। देखो, मैं कभी भी नहीं समझ पाऊँगा कि क्यों ऐसी हरकत करते हैं ये लोग। देखो, अगर उस बंदे को भाग के कहीं कोने में सांप ही बनना था तो यार घर पे ही क्यों आए भाई? घर पे ना ही आते, मैं किसी और से लड़ लेता। वो बंदा पहले घर पे बैठता है थोड़ी देर, जैसे हम लोग रस रूस करते हैं, भाई गाड़ी उठाते हैं और भग के चल देते हैं। और ऐसा नहीं कि यार अपने टीममेट्स को ले गया, नहीं, इसका टीममेट एक यहीं पे फंसा पड़ा है और वो अकेला गाड़ी लेके निकल लिया। अब ऊपर वाले कमरों में यार मैं काफ़ी सारी जलती बोतल में आग फेंक देता हूँ, उससे क्या होता है, ये भी भगने लगता है। अब जब मैंने किल चोरी की थी यार, तब तो बहुत अलग लेवल का मज़ा आया कि भैया ए डब्ल्यू एम पटका दी मैंने, हम्म मैं ही हूँ यहाँ पे किल चोर। लेकिन उसके बाद जब इस बंदे ने बैक्टर चिपकाई ना मेरे, यार फटके चार हो गई। मुझे तो पता भी नहीं चला कहाँ से कौन गोली पेला, बस जब ठिल गया यार तब लिखा आया कि बंदा वेक्टर चला रहा है, बहुत ही गलत। और जहाँ तक मेरे को लगता है इसी बंदे की किल चोरी की थी, तभी इतने गुस्से में वेक्टर चला रहे भाई। खैर आगे वाले घर पे बैठे पड़े तो पकड़ना पड़ेगा इन्हें।
और हाउस में चले गया राइट वाले।
और हमारे भाई ठीक वही सीन कर रहे होते हैं जो मैं रोजोक के घरों पे कर रहा था। घर के अंदर लेटा पड़ा था, इसका मतलब यार उसके आसपास भी कहीं ना कहीं लड़ाइयाँ चल रही है। ऊपर से मैंने गलती से हेडशॉट भी दे दिया। खैर वो नॉक पड़ा है, मैं इधर ओपन में चौड़ में आके देख रहा होता हूँ कि सीन क्या चल रहे होते हैं, और उतने में ही ये सीन करते हैं हमारे भाई।
पीछे देख लियो पीछे से ना पड़ जाए कहीं ओपन में मत रहे। पहले मैं एक मैं एक स्मोक डाल रहा हूँ तब से बाहर पे।
अब देखो यार किल की लालच में मैं इस कदर अंधा हो जाता हूँ कि क्या ही बताऊँ। देखो नोक किया था, अब यार नोक करने के बाद जब तक पेटी नहीं बनती ना, चैन टैप नहीं मिलता, और उसी के चक्कर में मैं बिल्कुल ओपन में खड़ा था। वहाँ ओपन में यार कोई पीछे पहाड़ी से सांप डस सकता था। खैर हमारे भाई दिमाग लगाते, खतरनाक यार, मेरा दिमाग कब चलेगा ऐसे। और ये बंदा कार 98 चला के ये बताना चाह रहा होता है कि यार तुम अकेले स्नाइपर नहीं हो यहाँ पे, हम पे भी कार 98 पड़ी है। अब देखो उस बंदे को मैंने देख लिया, बस इंतजार है भाई के पीक करने का, बस एक बार पीक करे और मैं गलती से हेडशॉट चिपकाऊं।
और वो न जाने कौन सी टीम का बंदा होता है, लेकिन यार उस भाई की सीधा पेटी बन जाती है। अब देखो जो भी बंदे ज़िंदा बचे हैं, वो या तो इसी घर पे पड़े हैं, या तो पीछे सब बने पड़े हैं। तो करना क्या है यार, बस इंतज़ार कर रहा हूँ जोन आने का, या फिर बंदों के अपना थोपड़ा दिखाने का। और उस घर के दो बंदों को तो मैं छलांग लगाते हुए पकड़ लेता हूँ, लेकिन अब बस एक ही बंदा बाकी है। अब देखो आपके साथ भी ये कई बार हुआ होगा कि यार बंदे जोन से ठिल जाएँगे, लेकिन आपको किल देख के राज़ी नहीं होंगे। यहाँ पे ठीक वही सीन होने वाला है। और जब भी बंदे अपने मुँह के सामने जोन से ठिलते हैं ना, सही बता रहा हूँ यार, दिल पे दर्द होता है। अब यहाँ पे पहले मैं बहुत खुश होता हूँ, क्योंकि जैसी मेरी गोली लगती है ना उस पे, यार लिखा आता है कि भैया तुम्हारे 27 किलो गए, लेकिन जब मैं दोबारा देखता हूँ पता चलता है उस बंदे की पेटी जून से ही बनी और जिसको मैंने पहले नॉक किया था वो टिलता है और तब जाके 27 किलो होते हैं। और यहाँ पे जोन मेरे मुँह के सामने मेरी 28 किलो होने से रोक लेता है बिल्कुल। पता नहीं यार एम फोर भी पेल दी ए डब्ल्यू एम भी पेल दी, लेकिन वो बंदा जोन से ही जाके ढीला। अब क्या ही कर सकते हैं। तो बस भाई लोग यार, आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये दुख भरे जोन की एंडिंग और वो शुरुआत में जो इधर से उधर भगता रहा मैं गाड़ी के लिए और वो चिड़िया वाले सीन के लिए यार लाइक पेलना मत भूलना। और आप चिड़िया को लगाते हो कि नहीं कंधे में, मुझे कमेंट में जरूर बताना। और आगे आपको क्या चाहिए pubg में वो भी बताना यार। हाथी डलवा दो भाई, मेरे हिसाब से तो क्या पता कुछ काम ही आ जाए, हाथी बढ़िया रहेगा। तो कल मिलते हैं यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते गेमिंग घर ऐप को चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।